हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का AKS Education YouTube channel पे। तो आज के अपडेट में हम बात करेंगे एसएससी यानी कि स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के द्वारा पे ऑफिशियल notification जारी किया गया, जो कि है आपका junior engineer civil mechanical electrical and quantity surveying and contracts examination 2020 के लिए, यानी SSC je 2020 का यहाँ पे notification जारी कर दिया गया। तो इसको ऑफिशियल notification पे चलेंगे, वहाँ से सारी डिटेल आपको बताने वाला हूँ, तो लास्ट तक मेरे साथ इस वीडियो में बने रहिएगा। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं इसका ऑफिशियल notification पे हम आ चुके हैं। स्टार्टिंग डेट की अगर हम बात करें ऑनलाइन एप्लीकेशन का, तो 1 अक्टूबर 2020 से लेकर के आप 30 अक्टूबर 2020 तक इसमें अप्लाई कर सकते हैं। लास्ट डेट यहाँ पे 30 अक्टूबर है। उसके बाद ऑनलाइन फ़ी पेमेंट करना चाहते हैं तो लास्ट डेट इसका जो है 1 नवंबर 2020 यहाँ पे रखी गई है। उसके बाद यहाँ पे चालान जनरेट करना चाहते हैं तो 3 नवंबर 2020 यहाँ पे रखी गई है। अगर चालान से भी भुगतान करना चाहते हैं तो 5 नवंबर 2020 यहाँ पे डेट रखी गई है। करते हैं यहाँ पे एग्जामिनेशन डेट की, तो कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम जो पेपर वन आपका प्री होने वाला है उसका डेट यहाँ पे दे दिया गया है कि 22 मार्च 2021 से लेकर के आप 25 मार्च 2021 के बीच में यहाँ पे एग्जाम कंडक्ट करवाए जाएंगे। डेट ऑफ पेपर सेकेंड की बात करें यानी कि मेंस एग्जाम जो कन्वेंशनल पेपर होगा उसका डेट अभी बाद में आपको बताया जाएगा। आगे यहाँ पे देख सकते हैं डिटेल जो है पोस्ट का दिया गया, ऑर्गेनाइजेशन, और उसके बाद यहाँ पे पोस्ट दे दिया गया है, तो इसका लिस्ट यहाँ से आप चेक कर सकते हैं कौन कौन ऑर्गेनाइजेशन में कौन कौन से पोस्ट यहाँ पे निकाले गए हैं। बात करते हैं एज लिमिट की, तो 1 जनवरी 2021 के अनुसार आपका एज यहाँ पे काउंट किया जाएगा। ऑर्गेनाइजेशन का नेम, उसके बाद पोस्ट, उसके बाद यहाँ पे एज लिमिट देखने को आपको मिल जाता है। बीआरओ की अगर बात करें तो यहाँ पे 30 साल से मैक्सिमम एज आपका नहीं होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे सीपीडब्ल्यूडी में 32 साल से ज़्यादा आपका एज नहीं होना चाहिए। इसी तरह आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं 30 और 32 साल मैक्सिमम एज यहाँ पे दी गई है, जो कि जनरल कैटेगरी के लिए रखा गया है। अगर आप एस सी एस टी है तो 5 साल की छूट मिलेगी, ओबीसी को 3 साल की है, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट को 10 साल की छूट यहाँ पे मिल जाएगी। बाकी डिटेल आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। बात करते हैं एसेंशियल क्वालिफिकेशन की और एक्सपीरियंस यहाँ पे क्या क्या मांगा गया है, तो जो भी यहाँ पे एसेंशियल क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस है 1 जनवरी 2021 के अनुसार यहाँ पे काउंट आपका किया जाएगा। पोस्ट देख सकते हैं आप यहाँ पे जूनियर इंजीनियर सिविल बीआरओ की अगर हम बात करें तो यहाँ पे डिग्री यानी कि बी बीटेक आपने सिविल में किया है तो अप्लाई यहाँ पे कर सकते हैं, या नहीं तो आपने डिप्लोमा किया है 3 साल का सिविल में तो 2 साल का एक्सपीरियंस आपको यहाँ पे मांगा हुआ है। तो बी बीटेक वालों को कोई एक्सपीरियंस नहीं चाहिए, लेकिन डिप्लोमा वाले के 2 साल के लिए एक्सपीरियंस यहाँ पे मांगा गया है। इसी तरह से आप चेक कर सकते हैं इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल में यहाँ पे डिग्री होना चाहिए आपका रिलेटेड डिसिप्लिन में, डिप्लोमा किया है तो 2 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। इसी तरह सीपीडब्ल्यूडी में केवल डिप्लोमा वाले अप्लाई यहाँ पे कर सकते हैं। इसी तरह से आप चेक कर सकते हैं सेंट्रल वाटर पावर रिसर्च में यहाँ पे जूनियर इंजीनियर सिविल के लिए सिविल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा होना अनिवार्य है। इलेक्ट्रिकल में है तो इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा होना अनिवार्य है। इसी तरह से आप चेक यहाँ पे कर सकते हैं डिग्री के लिए भी और डिप्लोमा दोनों के लिए यहाँ पे junior engineer civil central water commission में भी वैकेंसी निकाली गई है। तो ये चीज़ें यहाँ से आप चेक कर सकते हैं, सारा चीज़ दिया हुआ है। Junior engineer civil Farakka barrage project की अगर बात करें तो यहाँ पे डिप्लोमा सिविल में होना अनिवार्य है और यहाँ पे junior engineer electrical Farakka barrage में भी डिप्लोमा अनिवार्य है। बाकी यहाँ पे जूनियर इंजीनियर एमईएस की अगर हम बात करते हैं तो सिविल में आपका यहाँ पे डिग्री होना अनिवार्य है। अगर आपने डिप्लोमा किया है तो आपका 2 साल का एक्सपीरियंस भी मांगा हुआ है साथ में।
यहाँ पे बाकी डिटेल आप चेक कर सकते हैं। Junior engineer civil national technical research organisation की बात करें तो डिप्लोमा होना चाहिए सिविल इंजीनियरिंग में, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो आपको शुरू में ये सब पोस्ट प्रेफरेंस, बाद में जब आपका सिलेक्शन होता है तो उस समय डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पे पोस्ट प्रेफरेंस आपको सिलेक्ट करना होगा। बाकी अभी आप डायरेक्टली जो है अप्लाई कर सकते हैं। आपने अगर बी बी टेक और डिप्लोमा किया हुआ है सिविल, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल में तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। कैसे आपको अप्लाई करना है तो इसका ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक जो डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहाँ से जाकर के अप्लाई कर सकते हैं। उसका लास्ट में मैं बताने वाला हूँ कहाँ से आपको अप्लाई करना है। एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो हंड्रेड रुपीज़ एप्लीकेशन फ़ी आपकी रहने वाली है। अगर आप एस सी एस टी हैं और वुमेन कैंडिडेट हैं तो आपको कोई भी एप्लीकेशन फ़ी यहाँ पे देने की ज़रूरत नहीं है। बाकी आप डिटेल यहाँ पे चेक कर सकते हैं किस तरह से आपको फी पेमेंट और एप्लीकेशन यहाँ पे फिल करना है। सेंटर ऑफ द एग्जामिनेशन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है, तो आप चेक कर सकते हैं। रीजन वाइज यहाँ पे सारा चीज़ दिया हुआ है, कहाँ कहाँ सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन आपका रहने वाला है। स्कीम ऑफ द एग्जामिनेशन आपको यहाँ पे दिया है कि किस तरह से आपका एग्जाम होगा। तो दो पेपर यहाँ पे कंडक्ट होंगे। पेपर वन आपका ऑब्जेक्टिव टाइप का होगा, जिसमें कंप्यूटर बेस्ड आपका एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाए जाएंगे, जिसमें कि आपका जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग के 50 क्वेश्चंस होंगे, 50 मार्क्स के रहेंगे। उसके बाद जनरल अवेयरनेस के 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स रहेंगे। अब यहाँ पे दूसरा जो है पार्ट ए पेपर होगा, उसमें आपका जनरल इंजीनियरिंग से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अगर आप सिविल ब्रांच से तो सिविल के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, अगर आप यहाँ पे इलेक्ट्रिकल के तो इलेक्ट्रिकल के, मैकेनिकल के तो मैकेनिकल के क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। जो पेपर वन आपका होगा वो दो घंटे का एग्जाम यहाँ पे होने वाला है। दो घंटे में आपको ये पेपर अटेम्प्ट करने होंगे। पेपर सेकंड यहाँ पे डिस्क्रिप्टिव टाइप का होगा, यानी मेंस एग्जाम होगा, जो कि रिटेन आपका यहाँ पे होने वाला है। पार्ट ए में आपका जनरल इंजीनियरिंग से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। आप जिस भी ब्रांच से बिलोंग करते हैं, जिससे भी अप्लाई करना चाहते हैं कर सकते हैं, उसी से रिलेटेड क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। और पार्ट बी में यहाँ पे जनरल इंजीनियरिंग के देख सकते हैं, इलेक्ट्रिकल ब्रांच के रहेंगे, और पार्ट सी में मैकेनिकल के हैं। तो आप जिस भी ब्रांच से अप्लाई करेंगे उसी ब्रांच का पेपर आपको अटेम्प्ट यहाँ पे करना होगा। 300 मार्क्स का पेपर होगा, यहाँ पे दो घंटे का एग्जाम कंडक्ट करवाए जाएंगे। आपका पेपर यहाँ पे बोला जा रहा है कि पेपर वन आपका ऑब्जेक्टिव टाइप का मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे। इसमें देख सकते हैं इंग्लिश और हिंदी दोनों में ही पेपर आपको देखने को मिल जाते हैं। 0.25 के नेगेटिव मार्किंग भी यहाँ पे रहने वाली है। पर सेकंड आपका जो कंडक्ट होगा, यानी कि जो आपका रिटन एग्जामिनेशन होने वाला है मेंस का, उसमें slides rule, calculator, logarithmic table and steam table यहाँ पे अलाउड किया जाएगा, लेकिन पेपर वन में अलाउड आपका नहीं रहेगा। यहाँ पे इंडिकेटिव सिलेबस आपको देखने को मिल जाता है। पेपर वन का सिलेबस यहाँ पे दिया गया है, जो कि जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग का सिलेबस आप यहाँ पे देख सकते हैं, जनरल अवेयरनेस का देख सकते हैं। इसी तरह से आप सिविल इंजीनियरिंग का सिलेबस देख सकते हैं, इलेक्ट्रिकल का, उसके बाद मैकेनिकल का देखने को मिल जाता है। पेपर टू का भी सिलेबस आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है डिटेल में, तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। सारी डिटेल आपको दी गई इस नोटिफिकेशन में। इस नोटिफिकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा, वहाँ से आप डाउनलोड करके इसको पूरा का पूरा पढ़ सकते हैं। इसी सिलेबस के अकॉर्डिंग आप अपनी प्रिपरेशन यहाँ पे कर सकते हैं। करते हैं पोस्ट प्रेफरेंस की, तो अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पे आपको वहाँ पे पोस्ट का प्रेफरेंस देना होगा। अगर आप बी आर ओ सेलेक्ट करते हैं तो बी आर ओ में यहाँ पे बोला जा रहा है कि physical and medical standard test भी आपका होगा, जो कि फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट यहाँ पे लिया जाएगा।
तो इस पोस्ट के लिए आप देख सकते हैं बीआरओ में फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट कंडक्ट आपके करवाए जाएंगे। मोड ऑफ सिलेक्शन की बात करें तो आपका पेपर वन पेपर टू में मिनिमम आपको तीस परसेंट अनरिजर्व में, O B C W S के पच्चीस परसेंट और अदर्स को बीस परसेंट कम से कम लाने होंगे। बाकी जो कट ऑफ आएगा उसके अकॉर्डिंग आपका सिलेक्शन यहाँ पे किया जाएगा। यहाँ पे जो आपका परफॉर्मेंस पेपर वन पेपर टू दोनों का मार्क्स को काउंट करके यहाँ पे शॉर्ट लिस्ट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए यहाँ पे किया जाएगा। तो आप चेक कर सकते हैं, सारा चीज़ यहाँ पे दिया गया है, डिटेल में आप इसको पढ़ सकते हैं। अब यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन दिया गया कैंडिडेट के लिए, तो आप इसको पढ़ सकते हैं, यहाँ से चेक सारी डिटेल कर सकते हैं। नीचे जब आएंगे तो किस तरह से एप्लीकेशन फॉर्म आपको फिल करना है उसके बारे में यहाँ पे सारा प्रोसेस आपको समझाया गया है, तो यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं किस तरह से आपको अप्लाई करना है। तो आप इस लिंक पे क्लिक करेंगे, Apply Now के लिंक पे आप इस पेज पे आएंगे और यहाँ पे आने के बाद अगर आप पहले से इसमें रजिस्ट्रेशन है, वन टाइम रजिस्ट्रेशन यहाँ करना होता है, तो आप यूजर नेम पासवर्ड यहाँ पे डालेंगे, कैप्चा डालेंगे और यहाँ से लॉगिन करके अप्लाई यहाँ पे कर सकते हैं। अगर आप पासवर्ड भूल चुके हैं तो यहाँ फॉरगॉट पासवर्ड पर क्लिक करके यहाँ से अपना पासवर्ड रिकवर कर सकते हैं। न्यू यूजर है तो आपको सिंपली रजिस्टर नाउ पे क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे बेसिक डिटेल, उसके बाद यहाँ पे एडिशनल अपना डिटेल फिल करेंगे और यहाँ से अपना फ़ोटो सिग्नेचर अपलोड करेंगे और यहाँ से आपका जो है रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन होने के बाद आप जो है इसमें लॉगिन करके अप्लाई यहाँ पे कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के अपडेट में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, नया है चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। कोई डाउट हो तो कमेंट कीजिएगा। Thanks for watching this video.